हेलो फ्रेंड्स, सो आज हम जानेंगे कि civil लॉ और criminal लॉ दोनों में क्या अंतर होता है, डिटेल में इनके बारे में हम चर्चा करेंगे। So civil law, civil law में क्या होता है कि इसमें दो संस्थाएँ होती हैं या कोई भी दो व्यक्ति होते हैं जिनके बीच में यहाँ पे जो डिस्प्यूट होता है उसे सेटल करवाया जाता है। इसमें जो अपराधी होगा वो क्या करेगा, यहाँ पे दूसरे पक्ष को यहाँ पे मुआवजा देगा। तो civil लॉ में यहाँ पे जैसे property, money, housing, divorce, custody of a child, अगर डाइवोर्स का कोई भी केस होता है तो इस प्रकार के यहाँ पे केसेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे civil लॉ में। दूसरी तरफ यहाँ पे जो criminal लॉ होते हैं ये मेनली जो अपराध की श्रेणी होती है जो कि यहाँ पे किसी भी सोसाइटी के अगेंस्ट मानी जाती है, इस प्रकार के यहाँ पे कार्य सम्मिलित होंगे। तो यहाँ पे जो criminal होगा उसे पनिशमेंट दी जाएगी, जिस प्रकार का उसके द्वारा ऑफेंस किया जाएगा उसी प्रकार की पनिशमेंट दी जाएगी। तो इसमें यहाँ पे जैसे कि murder, rape, arson, robbery, assault, तो इस प्रकार के यहाँ पे केसेस शामिल होंगे criminal लॉ में। तो यहाँ पे जो civil लॉ होता है इसमें क्या होगा कि जो पीड़ित पक्ष होगा वो यहाँ पे केस कर सकता है कोर्ट में या ट्रिब्यूनल में, ठीक है। तो कहीं पे भी वो केस यहाँ पे कर सकता है स्टार्ट। लेकिन यहाँ पे जो criminal केस होगा, यहाँ पे जो केस की यहाँ पे शुरुआत होगी तो वो डायरेक्टली कोर्ट में नहीं किया जाएगा। इसे सबसे पहले यहाँ पे एफआईआर रजिस्टर करवानी होगी पुलिस स्टेशन में, और यहाँ पे जो क्राइम होगा अब उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाएगी पुलिस के द्वारा। इन्वेस्टिगेशन करने के पश्चात ही यहाँ पे कोर्ट में केस को फाइल किया जाएगा, यानी कि दाखिल किया जाएगा। अब यहाँ पे जो civil लॉ होता है इसमें कोई पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। यहाँ पे जो पीड़ित पक्ष होगा उसे यहाँ पे मुआवजा दिया जाएगा और इसी प्रकार से जो डिस्प्यूट होगा उसे सेटल करवाया जाएगा। दूसरी तरफ यहाँ पे जो criminal केस होता है यहाँ पे जो पनिशमेंट दी जाएगी, जिस प्रकार का यहाँ पे उसके द्वारा अपराध किया जाएगा उसी प्रकार का यहाँ पे उसे पनिशमेंट दी जाएगी और साथ में यहाँ पे फाइन भी लगाया जा सकता है कोर्ट के द्वारा। अब यहाँ पे जो civil लॉ होता है इसका क्या ऑब्जेक्टिव होता है, क्या उद्देश्य होता है, यहाँ पे यहाँ पे जो किसी भी नागरिक का या कोई भी संस्था के जो अधिकार होते हैं उन्हें प्रोटेक्ट की, किया जाता है यहाँ पे, और यहाँ पे जो मुआवजा होता है वो दिलाया जाता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे जो civil लॉ के केसेस होते हैं इसे सेटल किए जाते हैं। दूसरी तरफ जो criminal लॉ होते हैं इनका क्या पर्पस होता है, यहाँ पे जो अपराधी होते हैं उन्हें पनिशमेंट दी जाती है और इसी तरह यहाँ पे सोसाइटी को प्रोटेक्ट किया जाता है और यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को बरकरार रखा जाता है। I hope आपको यहाँ पे डिफरेंस दोनों में समझ में आया होगा। और भी मज़ेदार इंटरेस्टिंग वीडियो को जानने के लिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, लॉ के बारे में सारी प्लेलिस्ट आपको वीडियोस दिख जाएंगी।